आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं, ये जानने के लिए बहुत ही आसान तरीका है होम प्रेगनेंसी टेस्ट। अगर किसी महिला के पीरियड्स मिस होते हैं तो सबसे पहले उस महिला को ये सलाह दी जाती है कि आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें। प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए उस महिला को एक किट की ज़रूरत होती है और उस किट में वो अपने पेशाब के माध्यम से ये पता लगाती है कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं। लेकिन क्या होगा जब उस किट में सही रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। अक्सर मेरे पास कमेंट आते हैं कि सर हमने प्रेगनेंसी टेस्ट किया तो उसमें एक लाइन हल्की आ रही है और एक लाइन डार्क आ रही है, तो हमें क्या करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Alok fitness ideas में। दोस्तों आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि प्रेगनेंसी टेस्ट किट के दौरान अगर एक लाइन हल्की आती है और एक लाइन डार्क आती है तो उसके क्या कारण हो सकते हैं और अगर ऐसा होता है तो आपको क्या करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। लाइक करने के साथ साथ इसे फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचे, उनको भी जानकारी मिले, फ़ायदा मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों प्रेगनेंसी टेस्ट किट में एक लाइन हल्की और एक लाइन डार्क आने के तीन कारण हैं और तीनों को मैंने अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया है। सबसे पहले मैं बात करूंगा उन महिलाओं के बारे में जिनके पीरियड मिस होते ही वो प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेती हैं और ऐसी कंडीशन में उनकी किट में एक लाइन डार्क आती है, एक लाइन हल्की आती है। तो उनका मुझसे सवाल यही रहता है कि सर क्या हम प्रेग्नेंट हैं, इसको हम पॉजिटिव माने या नेगेटिव माने। तो यहाँ मैं बताना चाहूँगा, जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है उसके शरीर में एचसीजी यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन नाम का हार्मोन बनना शुरू हो जाता है। शुरुआत में तो ये कम मात्रा में बनता है, लेकिन हफ्ते दर हफ्ते इसकी मात्रा काफ़ी तेज़ी से बढ़ती चली जाती है। तो ऐसी कंडीशन में जब किसी महिला के पीरियड मिस होते हैं, मिस होते ही अगर वो शुरुआत में प्रेगनेंसी टेस्ट करती है तो उस दौरान एचसीजी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा कम होती है। तो ऐसी कंडीशन में जब वो किट से इसका टेस्ट करती हैं तो वहाँ पे एक लाइन हल्की और एक लाइन गाढ़ी आती है। वहीं अगर वो महिला इसी टेस्ट को सात से आठ दिन बाद करेगी तो ऐसी कंडीशन में किट में जो दोनों लाइन है वो दोनों लाइन गाढ़ी आएगी, क्योंकि उस दौरान उसके पेशाब में एचसीजी की मात्रा ज़्यादा होगी। तो बात अब यह आती है कि क्या इसको पॉजिटिव माना जाता है, तो मैं बताऊंगा कि हाँ, इसे पॉजिटिव माना जाता है और वो महिला प्रेग्नेंट है। दूसरी कैटेगरी में बात करूंगा उन महिलाओं के बारे में जो ये कहती हैं कि सर पीरियड मिस होने के बाद हमने जब प्रेगनेंसी टेस्ट किया तो उस दौरान किट में एक लाइन हल्की आई और एक लाइन डार्क आई। डॉक्टर ने बोला कि एक हफ्ते बाद दोबारा से टेस्ट करें। हमने फिर एक हफ्ते बाद दोबारा से टेस्ट किया तो उस दौरान भी किट में एक लाइन हल्की आ रही है और एक लाइन डार्क आ रही है, तो इसका क्या मतलब है। बताना चाहूँगा कि जब कोई महिला ओवुलेशन पीरियड के दौरान ट्राई करती है कंसीव करने के लिए और ऐसी कंडीशन में अगर उसका एग फर्टिलाइज हो जाता है तो फर्टिलाइज होने के बाद वो ब्लास्टोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाता है और एचसीजी बनाना शुरू कर देता है। लेकिन कुछ दिनों बाद जब वो जाकर के यूट्रस में इम्प्लांट होता है तो एचसीजी बनाना बंद कर देता है और जो प्लेसेंटा होता है वो एचसीजी को बनाना शुरू कर देता है। और जब प्लेसेंटा एचसीजी को बनाता है तो उससे दुगनी मात्रा में बनाता है और दुगनी तेज़ी से बनाता है। तो यहाँ पे होता क्या है कि कई महिलाओं के साथ ये जो ब्लास्टोसिस्ट होती है वो यूट्रस में इम्प्लांट होने के बजाय उनकी ट्यूब में ही रह जाती है, नीचे यूट्रस में नहीं पहुँच पाती है, तो उसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। और ऐसी कंडीशन में होता यह है कि उनके जो शरीर में एचसीजी की मात्रा होती है वो बढ़ती नहीं है, वो कम ही रहती है। तो ऐसी कंडीशन में जब वो प्रेगनेंसी टेस्ट दोबारा भी करती हैं तो भी उनकी जो लाइन होती है, एक लाइन हल्की आती है और एक लाइन डार्क आती है, क्योंकि एचसीजी उतनी ज़्यादा तेज़ी से उतनी मात्रा में नहीं बन रहा होता है जितना कि नॉर्मल प्रेगनेंसी में होता है। तो ऐसी कंडीशन अगर किसी भी महिला के साथ होती है तो जल्द से जल्द उसको अपने डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करना चाहिए ताकि इस प्रेगनेंसी का पता लगाया जा सके और उसका सॉल्यूशन किया जा सके। तीसरी कैटेगरी में बात करूंगा उन महिलाओं के बारे में जो ये कहती हैं कि सर पीरियड मिस होने के कुछ दिनों बाद जब हमने प्रेगनेंसी टेस्ट किया तो उस दौरान किट में दोनों लाइन डार्क आ रही थी, यानी कि गाढ़ी आ रही थी, लेकिन कुछ दिनों बाद जब हमने दोबारा टेस्ट किया तो एक लाइन डार्क आ रही है, एक लाइन हल्की आ रही है। तो इसका क्या मतलब है? बहुत सारी महिलाओं के साथ ऐसा होता है कि जब वो कंसीव कर लेती हैं, उनका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो जाता है, तो पीरियड मिस होने के कुछ दिनों बाद जब वो प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं तो बिल्कुल सही आता है, किट में दोनों लाइन डार्क आती है, गाढ़ी आती है, लेकिन किसी कारण से कुछ दिनों बाद उनकी प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है और भ्रूण जो होता है वो डेड हो जाता है, यानी कि मर जाता है। तो ऐसी कंडीशन में एचसीजी का बनना बंद हो जाता है और शरीर में जो पहले का बना हुआ एचसीजी होता है उनके ब्लड में, उनके यूरिन में, उसकी वजह से जब वो दोबारा प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं तो ऐसी कंडीशन में एक लाइन हल्की आती है, एक लाइन गाढ़ी आती है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि किसी भी महिला के साथ अगर ऐसा होता है तो उनको फ़ौरन अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में ऐसा देखा गया है कि उनका जो फीटस है, यानी कि जो भ्रूण है पेट में, वो किसी न किसी कारण से ख़राब हो गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई जानकारी चाहते हैं तो कृपया कमेंट बॉक्स में लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।